आपको आके कुछी सरका दिखेगा, गेट नमर तीन पे उतरेंगे पटना जक्सन के भावक नजारा और अपना प्यारा सा जंडा आपको दिखेगा यहाँ पे, हम लोग जाने वाले हैं गायतरी मंदिर, पटना जक्सन से गायतरी मंदिर कैसे जाएंगे इसका रास्ता आपको और इसी रास्ता में आप आँगे बढ़ते जाएंगे, आपको कहां से टेम्पू पकड़ना है, बस पकड़ना है, कितना रुपया लगेगा, सारा चीज खोल देंगे इस वीडियो में, आपको कोई भी जंजट नहीं, दो मिनिट का वीडियो है, दो मिनिट में आप पूरे जनकारी ले लेंगे, आप कोई भी टेम्पू वाले का ज्यादा पैसा लेने का सिकार नहीं बन पाएंगे, अगर आप नए है पटना में, तो ये वीडियो आपको काफी मदद कर सकता है, देखिए इस रास्ता से आँगे बढ़ते जाएंगे, तो एक बोड़ आपक को, ये सारे जाते हैं हमारे ही पास, ग्याइतरी मंदिर से ही होते हुए आँगे फोड़ा जाते हैं, कहां बढ़ते हैं? मलाही पकडी के डाइरेक्शन बढ़ते हैं, बस वाला है, किराया दस रुपया लेगा, और वही बात रहा टेम्पू वाला डियरेक्शन, तो तो ये भी टेपू पकड़ लेना है और इसी रास्ता से आंगे बढ़ते जाना है और जाना कहा है तो मलाही पकड़ी के पास हम बोलेंगे मलाही पकड़ी हमको जाना है उसी के पास गायत्री गली के पास गायत्री मंद्री का जो गली है वहीं पर आपको बोलिएगा टेपू वाला भ से देखिए और इस से आपको आंगे बढ़ते जाना हो टेंपू वाला जहा रहा है उसा डायरेक्शन में हम लोग जाएंगे यहां से आप उतने के बाद मातर 5 मिनेट का रस्ता है पैदल पांच मिनेट का रास्ता है, आप पांच मिनेट पहुंच जाएं, करीबन 200 मीटर की दूरी है, देखिए, यहां पे आपको इंडियन वायल का पिट्रोल पम दिखेगा, अगर पिट्रोल पम दिख रहा है, तो समझे कि आप सही डिरेक्शन में जा रहे हैं, आप गायतरी मंदिर आ गया है, जिसकी आपने मस्तिक्त में सोच के रखाता है, चलते हैं, हम अंदर भी लेके चलते हैं, आपको क्या सा पावर है, यह देखिए, कितना प्यारा ओसम है हमारा गायतरी मंदिर, तो इसके अंदर हम आ गये हैं, आप और एक अधू दिन सक्ति के के हैं, गायतरी मंदिर में धन्य बाद